Healthy Kitchen Hut में एक नई रेसिपी के साथ एक बार फिर से स्वागत है आपका। आज की हमारी रेसिपी नॉनवेज के शौकीन लोगों को काफ़ी पसंद आएगी। आज की इस वीडियो में मैंने मटन करी की रेसिपी बतलाई है। भुने हुए प्याज और दही का प्रयोग कर बनने वाली यह मटन करी खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है। मटन करी को सुपर टेस्टी बनाने के लिए इस वीडियो में मैंने कई टिप्स दिए हैं, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। तो फिर शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। यहाँ पर मैंने 800 ग्राम मटन लिया है और इसे हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है। 800 ग्राम मटन बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 400 ग्राम प्याज को पतले पतले कट कर लिया है। 12 से 13 लहसुन की कलियाँ को छील लिया है, थोड़े से अदरक के टुकड़े और 3 से 4 हरी मिर्च लिया है। इन सभी का तो हम पेस्ट बना लेंगे। तड़के के लिए कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जिसमें एक टीस्पून जीरा, एक टीस्पून काली मिर्च, सात से आठ लौंग, चार छोटी इलायची और थोड़े से दालचीनी, तीन से चार लाल मिर्च लिया है और दो तेज़पत्ता लिया है। इन सभी खड़े मसाले को इस खलबट्टे में डाल के हम कूट लेंगे, फिर ऑयल में डालेंगे। इससे मटन के टेस्ट में ज़बरदस्त स्वाद आएगा। तो ये हमने खड़े मसाले को कूट लिया है। अब एक कढ़ाई गर्म करेंगे और इसमें करीबन सात से आठ टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। ऑयल जब गर्म हो जाए फिर इसमें कूटी हुई सारी सामग्रियाँ डाल देंगे। ये सारे खड़े मसाले हमारे कूटे हुए हैं तो ये जल्दी ही भुन जाएगी, इसलिए इसे डालते के बाद तुरंत ही प्याज डाल देंगे। मीडियम फ्लेम पे हम प्याज को अच्छे से भून जाने देंगे। प्याज भूनने के साथ साथ थोड़े से सॉफ्ट भी हो जाए, इसके लिए थोड़े से हम यहाँ पे नमक ऐड कर देंगे। चार से पाँच मिनट के बाद जब प्याज हमारा सॉफ्ट और ब्राउनिश दिखने लगे तब थोड़े से भुनी हुई प्याज को हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। बाकी बची प्याज में मटन डाल देंगे। प्याज और मटन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस टाइम दो से तीन मिनट के लिए हम फ्लेम को हाई रखेंगे ताकि मटन के अंदर का पानी सूख जाए। थोड़ी देर जब मटन हमारा प्याज के साथ अच्छे से भुन जाएगा फिर इसमें हम अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट इसे डाल देंगे। पेस्ट को मटन के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए हम चला लेंगे। करीबन 10 से 12 मिनट तक इस पेस्ट और मटन को हम अच्छे से भून लेंगे ताकि लहसुन का जो कच्चापन है वो हट जाए। और इसे भूनने के बाद हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सूखे मसाले में मैंने यहाँ पर टू टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर, एक टेबल स्पून के करीब हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लिया है। इन सभी को अच्छे से हम मिक्स करेंगे।
और लगातार चलाते हुए भून लेंगे। जब ये सभी अच्छे से मिक्स हो जाए, फिर इसे हम ढक देंगे और ढक ढक के इसे हम भुनेंगे। करीबन 30 से 35 मिनट तक इस मटन और मसाले को हम ढक ढक के भुनेंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि मसाला हमारा कढ़ाई के निचले तल में चिपके नहीं। मटन और मसाला जब अच्छे से भुन जाए, फिर इसमें हम डालेंगे ये जो हमने प्याज निकाल के रखा था, इसमें two to three tablespoon fresh दही डालेंगे और इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे और इस पेस्ट को हम इस मटन में ऐड करेंगे। दही और प्याज के पेस्ट को मटन में ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब भी इस पेस्ट को डालें, ध्यान रखें मसाला हमारा पहले से भून चुका हो और गैस का फ्लेम भी लो हो, तभी इस पेस्ट को डालेंगे। थोड़ी देर इसे हम अच्छे से भून लेंगे। कढ़ाई में बनाने की वजह से मटन को हमें कई बार ढकना और चलाना पड़ता है। अगर आप मटन की अलग अलग वैरायटी पसंद करते हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर चेक कीजिएगा। कढ़ाई में बनाया हुआ मटन Pressure Cooker में बना हुआ मटन से काफ़ी टेस्टी होता है। ये मटन हमारा अच्छे से भुन चुका है तो इसमें हम डालेंगे एक टेबल स्पून के करीब गरम मसाला पाउडर और गरम मसाला पाउडर को इन सभी के साथ मिक्स कर लेंगे। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें पानी ऐड कर देंगे और इसे मिक्स करते हुए अच्छे से हम चला लेंगे। थोड़ी देर के लिए हम इसे ढक देंगे और इसमें एक अच्छी सी उबाल आने देंगे। मटन में एक अच्छी सी उबाल आ गई है। मटन को फोक की मदद से चेक कर लेंगे कि मटन सॉफ्ट हुआ है या नहीं। अगर सॉफ्ट नहीं हुआ हो तो इसे ढक के थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। ये हमारा लजीज मटन करी बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। आइए इसे अब हम सर्व कर लेते हैं। इस मटन मसाले के साथ कुलचे, चावल, नान जो भी खाना हो आप खाइए, ये बहुत यम लगेंगे। एक बार मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आने वाले सारे वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। जल्द ही मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ।